हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आपके उन्नती कंपेटिशन क्लासिस में आप सभी का हार्दुक फारत करता हूं मैं आप सभी के इस यूट्यूब चैनल में और आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा भाग 22 इससे प्रिवेस पार्ट हम लोग डिसकस कर चुके हैं अ देखने के लिए उसमें क्लिक करना वहां पर आपको इसके तमाम वीडियो देखने को बड़ी असानी से मिल जाएंगे और वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा इस बुक को अपने पास में रखने और जैसे इसे इंपार्टन पॉइंट मैं आपको तो वीडियो सुरू करने से पहले प्लीज हिट दा लाइक बटन लाइक बटन को तुरन अभी दबाएं और वीडियो के आंत में इस वीडियो को अपने फ्रेंड तक शेर करें वाटसब के मादियम से फेस्बुक के मादियम से या फिर जो भी आपके पास सोर्स होता है पॉइंट है इस पेज रंबर पे आपको हाइलेट करना है पहला पॉइंट सताबदी एक्सप्रेस रेल गाड़ी जवाहलाल नहरू के जरम सताबदी का घोतक है अगर जो पॉइंट है वो है आपका वासिंग मसीन की कारे पढ़ाली किस सिध्धान पर अधारिज होती है कोशन आपसे ये पूशता है एक्साम में तो आपको याद अखना है अब केंदरन नेक्स्ट रॉकेट समवेक संरक्षर सिध्धान पर कारे करता है जी हाँ ये कोशन्स एक्साम में कई बार बात मैं रेलवे के नहीं बात मैं उन एक्साम के कर रहा हूं जो रेलवे से अलग है जस्ट लाइक SSC, स्टेट PCS, बैंकिंग के एवन और आप पोस्ट आफिस के फ़र्म भरते हैं ड्रावर के फ़र्म भरते हैं किसी कॉश्टेबल SI के फ़र्म भरते हैं तो वहाँ पर भी ये कुश्टेबर पूछा गया है और जो जो पॉइंट मैं अभी आपके सामने हालेट कर रहा हूं या पिछले वीडियो में मैंने जो भी हालेट करे हैं वो सभी किसना किसी एक्जाम में एक बार नहीं, दो बार नहीं, कम से कम 15 से 20 बार आपको देखने को मिले हैं तो इसलिए अगर आप एक्जाम के तियारी करते हैं, डैडिकेटी रेलवे की तो आप किवल इतने पॉइंट पर सकते हैं, आदर किसी और भी एक्जाम के तियारी कर रहे हैं तब भी आपको कम से कम एक्जाम में जाने से पहले इतना पता होना चाहिए बड़े आगे, अब देखते हैं, ट्रेंट पाकिस्तान, ये बुक के रैटर कौन है, खुस्वंत सिंग और कॉंग्रेस के अंदर उग्रवादी दलका, अग्रगामी कौन थे यह थे आपके बाल, गंगाधर, तिलक अब देखिए जो लोहा होता है, लोहा की कमी से कौन सा रोग होता है और जो लोहा प्राप्ट होता है बॉड़े को वो होता है maximum हरे साग से हरी सब्जी पत्तिवरी जो होती है, आपके मेथी हो गया, बतवा हो गया, साग हो गया whatever जो भी होता है आपका तो वहां से हमको प्राप्त होते हैं क्या लोहा और अगर बाड़ी में iron की कमी होती है तो क्या होता है तो होता हमको एनेमिया रोग इसी के साथ मैं आपको एक चीज और अटेच करना चाहूंगा इसमें और चीज एड़ करना चाहूंगा आपको तो विटामिन से संबंदित एक चाप्टर जो भी है लूसेंट में वो एक बार रिविजन जरू करना है एक्जाम में जाने से पहले विटामिन बी से बेरी बेरी विटामिन सी से इसकर भी विटामिन के से खून का थक्का विटामिन डी सूर्य परकास तो विटामिन को ले करक आपका जो भी रिविजन रहा है आप तक उसको एक बार और पक्का करके जाना क्योंकि विटामिन्स को ले करके एक नए कोशन्स पक्का बनता है अगला पॉइंट है आपका चरक एक सु विख्यात चिके सक आयूरवेद थे अगला पॉइंट हल्दी घाटी का युद्ध 1576 मे हुआ था और एफिल टावर कहां पर है यह आपका पैरिस में आपको फ्रांस नहीं देगा आपको पैरिस तो आपको फोकस करना है पैरिस पर देखें इसकी ब्राइटनेस थोड़ी सी मैंने इंक्रीज कर रखी है डियू टू प्रिंटिंग क्योंकि प्रिंटिंग काफी फै तो कैप्चर करने पर जो फाइनल जो पीडियाफ बनती है तो उसमें आपकी क्राइटी नहीं आ पाई तो इसके लिए मैं आपसे माफी चाहूंगा अब हम बात करते हैं भारत में कितने पिन जोन है तो वह आपके एट और भारत में रेलवे का प्राड़म किस ने करा था त अब किस उसमें एट में नाइन जो सब्जेक्ट को इंट्री किस ने करवाई थी तो यह कोशन्स पिछले वीडियो में मैंने आपसे डिसकस करा था तो इसका अंसर अब मुझे आप भीजेंगे कमेंट बॉक्स में लिख करके जिससे कि मुझे यह चल रहा पता कि आप कितने एक्टिव स्टुडेंट हैं कहीं ऐसा तो नहीं पिछला पड़ा अगला पड़ा पिछला भूलते गए तो सफ़ा फॉर्मूला माइंड में नहीं लगना चाहिए आपका रिविजन काफी स्ट्रॉंग होना चाहिए जिस दिन आपका रिविजन काफी स्ट्रॉंग होगा औ चोरी चोरा पांच फरवरी 1922 घटना के बाद ए सहयोग आंदुरन वापस ले लिया था अगला पॉइंट है वंदे मात्रम सबसे पहले आनंद मठ में परकासित हुआ देखिए ये बहुत लाइट है एक्चली इस पेज में चंद्रकुत मौरे के दरबार में युनानी मतलब ग्रीक राजदूत मैगस्तनीस था और मनसबदारी पर था सुरू करने का मुख्य उदेशे सेना को सू विवस्तित करना था मुगलों की राजभासा फार्सी थी सोफी संप्रदाय मुस्लिम धर्म से विक्सित था और चापेकर भाईयों का संब्द डबलू सी रेड की हत्या से है स्वाणीम चत्रुभुज योजना किस संबंदित है तो यह आपका राश्टिय राजमार्ग से समुद्रिय जल में साधरा नमक 10% होता है स्टेंट मोचल और गूलाप का सबसे व का शवाणी पिछों में और से लिएएorn का जार्ग म्धे पार्डेश की कई पतो कि अच्छा पता होकर शेक्स का कि यारी कर रहा है इस्टेट PCS की उसकी उनको इसके बारे में अच्छा से बता होगा तो यहां से एक कोशन से आपका टकरा सकता है आपके एक्जाम होल में आप से तो प्लीज डट के मुकाबला गरना है इसका आगे बात करते हैं खैबर पास पाकिस्तान में इस्तित है विद्युधारा का मापन एमीटर से होता है बढ़े आगे आगे नहीं तोड़ा से उपर बढ़ते हैं एक काम करते हैं यह यह भी तो पॉइंट है जो पढ़ने हमको अब देखिए 1857 करांती के भारतिय सिनापदी कौन-कौन से थे बिहार, भारतिय सिनापदी, कौन सिंग, कानपूर, नाना साहिब इवं तैत्यटों पे इलाबाद लियाका तर ली तो आपको तीनी याद करने है तीनी इंपोर्टेंट है बस हाँ दिल्ली का आप याद कर सकते हैं बहाद दूर सहा दित्ति है अब 1857 की करांती जो हुई थी वहां पर एक बेटी सेनापती भी होंगे इंडिया से किसी वेक्ति ने नेत्रत्व करा लेकिन इस आंदूरों के दबाने के लिए बेटी सेनापती भी कोई भी होगा ना उस जगह पर यह थोड़ा कि इंडियान के कोई भी मलब जिसने युद वेल तो कन्फिज नहीं होना आपको कानपूर, कैप्वेल, दिल्ली, निकोल, संड, एंड हटसन 1857 की करांती पर विद्यानों के कुछ मत थे देखे कुछ लोग विद्यान जो थे वहां पर उस टाइम पर 1857 के टाइम पर कुछ लोगों ने बोला ये एक सैनिक विद्यानों है बस और कुछ नहीं, तो ये सब्द किस ने कहा था, ये कहा था सर जान, लॉरेंस और सेले ने और भारत का पर्थम एवं सू नियोजीत स्वैत्यंत्रिता संग्राम है, ये सब्द जो कहा था, वो कहा था, वीडी सावर करने तो वीडी सावर करवाला जो options हैं, आपके सामने विद्रो का स्वैरूप किस प्रकार से था, जो उनका विचार था तो ये कोशन कई बार एक्जाम में पूछा गया है वीडी सावर करने कौन सर कतन बोल रहा था ये कतन या फिर एक्जाम में कोशन ये बनता है कि भारत का पर्थम एवं सू नियोजी स्वेत्यंतरता संगराम 1857 का विद्रो था तो ये सब्द किसने किस विद्यान का मत्था है ऐसा तो आपके सामने चार निम देगा तो आपको याद रखना है वीडी सावर कर आगे बढ़े देखिए जल्डा मरुंध है बेरिंग अलासका एवं रूस को आपस में कनेट करता है पाक, भारत एवं शेलंका, जिब्राल्टर, इस्पेन और मौरको अब हम बात करते हैं समाचर एजनसी, PTI और UNA किस देश की समाचर एजनसी है तो ये है भारत की उसके बाद हम बात करते हैं वाफा, वाफा फिलिस्तिन की और राइटर्स बेटेन की बस ये तीन ही है जो आपको इंपोर्टन याद करनी है, बढ़ते हैं पेज नमर फोर्टी सिक्स नाग जो है वो एंटी मिसाइल टैंक है एक एंटी टैंक मिसाइल है और खटे रसिले फल, विटामिन सी के महत्पुन सुरोत होते हैं गोबर गैन सेयंत्र का विसकार सीवी देशाई ने करा था नरमदा और तापती नदियां विंद्य परवत द्वारा घिरा हुआ है मलेरिया रू किस प्रोटो जुआ से होता है तो इसका नाम है आपका प्लाजमोडियाम दिखें ये कुश्चन्स अभी हमने कुश समय पहले कि लुषैंट की जो अब्जेक्टिव बुक है जीके की ने को निए नाम क्या है गाना और गोरा जो उपन्यास है उसके लिए का कौन है रविंद्रिनात टैगोर ये जो उपन्यास है गौरा गा, यह एक depend है, गाएं का एक बच्चा होता है अक्शली यह गाएं के उपर depend है बुरा यह उपरन्यास तगी गाएं के इसमें व्यता बताई गई है तो जिसने यह उपरन्यास पढ़ा होगा तो दिल को छूने वाला है कभी फुर्सत में, जॉप के बाद में इस उपरन्यास को पक्का बढ़ना आगे बात करते हैं टमाटर का खाया जाने वाला भाग फल है और माना कान ध्वनी के 20 से 20,000 हर्टेज डैसिबल को सुरक्षित रूप से सहन कर सकता है वर्सा अधिकांस परदुशगों से वातमान को साफ रखता है और राना परताप सागर जल विद्धु से संबंदित है अगला जो पाइंट है वो है आपका टैनिस, खिलाडी, रोजर, फेडर सुजिजर लेंड के हैं थोड़ा लाइट है तो प्लीज थोड़ा ध्यान से देखना है इसको ब्रैटनेस सही होनी चाहिए मेरे कोडिंग तो आपको विजीबर होगा थोड़ा कम होगा, I know very well आगे बढ़ते हैं कि जुड़वा सहर हैदराबाद और सिकंदराबाद हुसेन साकर जील से जुड़े हुए हैं सलाला परियोजना, चिनाब नदीपर है विश्व स्वास्य संगर्दन का हैटकॉर्टर कहां पर है जिनेवा में और डिप्थेरिया, यह जो रोग है यह जो डेजीज है, यह घलिस गरस्त होता है, तब होता है इसमें देवधास, उपन्यास देवधास मुवी, पारो शारुकान, यालाया तो यह, इसके रैटर कोन है सरत चंडर, चटर जी चंडीगड के रॉक गार्डन के स्रजन करता नेक चंड है उसके बाद हम बात करते हैं कि अकबर तेरा वर्ष के उम्र में समराड बन गया था, और कोटलिया अर्थ सास्त्र के लेखक थे महरास्ट, राज्य सूति वस्त्रोक को तैयार करने तथा उत्पादन में अगर्णे राज्य है देतिया विश्यूद, 1949-1945 के दुरान भाहरा छोड़ आंदुलन चलाया गया था अगला पॉइंट है आपका ब्रोंकाइटिस यह जो रोग है, इस रोग से यह जो डिजिस होती है उसके बाद में इससे संबंदी जो अंग होता है वो कौन सा होता है, वो होता है आपका फेफड़ा और डिने, नुकलीक का एक वरग है प्यूस गरंती सिर में स्थिद होती है, भारत के अंतिम गवर्नर जनर कौन है, लॉड माउंट बेटन अब हम बात करते हैं परमुक वचन एवं नारे करो या मरो भारत चोड़ो ये दोनो नारे किस ने दिया है, महात्मा गांधी ने इनकलाब जिन्दाबाद, भागस सिंग ने वेदो की और लोटो ये कहा था दियानन सरस्वती ने स्वराज मेरा जनमसित अधिकार है तो ये कथन था आपका बाल, गंगाधर, तिलक हे राम, मात्मा गांधी वन्दे मात्रम, बकिम, चंद्र, चटरजी, जनकर्मन, रविंद्र, नात, टैगोर, जैजवान, जैकिसान, लाल भादु सास्तरी, जैजवान, जैकिसान, पलस, जैविज्ञान तो ये कहा था अटल, बियारी, वाचपई ने यह एक डूपते बैंक का अंगरिम तीथिक चैक है, तो ये किस ने कहा था, ये कहा था, मात्मा गांधी ने अगला पॉइंट है हमारे सामने कि सीमा, सीमा रेखा का जो नाम है ये मैक मांड रेखा, कि दो देसों की बीच की एक बहंटरी लाइन है, एक सीमा रेखा है तो एक्जाम में यहां से भी questions बन सकता है तो पहला है हमारा Macmon Rekha, भारत और चीन की सीमा Rekha का नाम है, Red Click भारत और पाकिस्तान, लूरंड पाकिस्तान, अफगानिस्तान, 49 वी समानंतर Rekha, अमरीका और कैनेडा, Maginot and Seas Fried Rekha, जर्मनी और फ्रांस के बीच के एक सीमा Rekha का नाम है तो प्लीज इसको जरूर रिवीजन करना सीमा Rekha, important point बढ़ते हैं, page number 47 के ओर तो 47 इंडिया का मतलब भारत का परथम तेल छेत्र डिगबोई है और गोवा सन 19162 में अजाद हुआ था सबसे पुराना वेद रिगवेद है और दूसरा विस्विजुद एक सेप्टमबर 1939 को सुरू हुआ खून को बहने से रोकने के लिए vitamin K important होता है अगर body में vitamin K की कमी होगी तो अगर हमको हलकी से भी चोट लगती है उसमें से खून का अगर रिसाब होता है तो उसके clotting नहीं बन पाते हैं तो यह सब जो responsibility होती है वो होती है vitamin K के मालगुरी डेस के लिखक कौन है R.K. नारायन भारत के सबसे बड़ी जील वुलर जील है और सिमला समझोता भारत और पाकिस्तान के बीच कब हुआ था कोशन यहां से यह बनता है तो यह वर्स आपको याद अखना है 1972 अब देखे मामा भांजा एक मंदीर है यह मंदीर कहां पर है तो यह मंदीर है चतिस गड़ में और उसके बाद मेटूर बांध कावेरी नदी पर अवस्तित है सब्द जो है आरपी आफकार्द क्या होता है रेलवे सुलक्षा बल मतलब रेलवे सुलक्षा बल अंदरास्टिय रैट क्रोस का हेड़कॉर्टर कहां पर है जिनेवा में और डोगरी भासा का सब्द चम्मु कस्मीर से है गोल कुंडा खिला जो है ये कहां पर है ये है आपका आंधर परदेश में और उसके बाद हम बात करते हैं भारत में सबसे लंबी हाईवे कौन सी है वारण असी से कन्यकुमारी ये है आपका NH7 लीनिंग टावर पीसा में जपान की मुद्रा येन कृष्ण सागर कृष्ण नधी पर बनाया गया है और साथ पगोडा का संब्द किस्से है माहा बली पुरम से पलास्टर अफ पैरिस ये होता है आपका CASO 4 एंड ये फ्यूज का पर्तिरोध उच तथा गलनांक निम्न होता है परमसुनिय माइनस 273 डिगरी सेंटिग्रेट से संबंदित है और द्वने की काई क्या होती है डेसिबल और एक बाइट में 8 बिट्स होते हैं रडार पद्दती विद्धु चुमब की तरंग पर कारी करती है इंजन की चाल मापने के लिए कौन से यंद्र का परिख होता है तो ये होता है आपका टेको मीटर क्या टेको मीटर अब हम बात करते हैं राजवन्स संस्थापक राजधानी मौर्य वन्स का संस्थापक कौन है चंद्रगुप्त मौर्य और इसके राजधानी क्या थी पाटली पूत्र गुप्त वन्स स्रीगुप्त संस्थापक है राजधानी है इसके पाटली पूत्र पल्लव वन्स सिंग वन्स संसापक विजयले तंजोर गुलाम वन्स कुतुब दिन एवक लाहुर दिल्ली लोधी वन्स बैरत लोधी दिल्ली आगरा चोल वन्स विजयले तंजोर बैमनी वन्स हसन गंगु एंड गुलबरगा अब हम बात करते हैं सैंदफ सब्वेता के परमुकिस्तल कौन-कौन स और उसके खोज करता के नाम किस वर्स में उसकी खोज हुई most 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 important point जी हां थोड़ा ध्यान से सुनना उसको अब हडपा जो पढ़ता है पाकिस्तान में यह किस नदी के किनारे है तो यह आपका रावी नदी के किनारे और इसकी खोज किस ने करी थी उस व्यक्ति का नाम बता हो तो उस व्यक्ति का नाम है दियानन जहानी और खोज कब करी गई थी खोज करी गई थी 1921 में तो यह सिक्वेंस है पढ़ने का महंजुलो सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है उतकनन करता राखलदास कब हुआ था इसका यह हुआ था 1922 में से खोज हुई थी काली बंग और खोज हुई थी 1955-62 बढ़ते हैं पेज नंबर नाक्स्ट 48 यह बहुत लाइट है थोड़ा ध्यान से बढ़ना इसको पेज की प्रिंटिंग सोच रहों सको स्क्रिप्ट करवा दूं चलिए कर लेते हैं देखिए रुपे का सिक्का भारत में पहली बार किस ने चलाया था किसके सासर निकाल में ढ़ला गया था तो यह नाम है आपका सेड सा सोरी वांग नदी को चीन का सोक कहा जाता है सारा मरस्तल कहां पर है उत्तरी अफरीका में मांसून का कारण हवाओ को मौसमी उत्क्रमण है मैगमा जो होता है भूमी गर्भ में पिगला पदार्थ होता है और कार्बन डाइकसाइड गयांस चूने के पाने को किस रंग में बदलती है तो यह रंग होता है आपका दूदिया मतलब थोड़ा सा मिलकी कलर जो होता है वह एक परकास वर्स परकास किरण द्वारा एक वर्स में कुल तया की गई दूरी होती है अगला पॉइंट है हमार गितांजली का अनुवाद अंग्री जी में क्या था कोशन यहां पर यह बनता है कि अंग्री जी का अनुवाद तो आपके सामने चार नाम होंगे तो आपको इस ट्राइट आंसर याद रखना है रवेंद्रिनाथ टैगोर आगे बात करते हैं पोलियो विसानू द्वारा हो प्रंदावन एक्सप्रेस चिन्ने और बैंगलूर के बीच चलती है केंद्रिय बिल्डिंग रिसर्च सेंडर कहां पर है यह आपका हुड़की में और यह कहां पर है यह आपका उत्राखंड में उत्राखंड में आगे बात करते हैं हम लोग भारत के परमुख जलपरपात एवम इस्तेदी बहुत लाइट है तो इसको में आपको बस दो ही इसमें इंपॉर्टेंट है एक है आपका जोग और सेकेंड है आपका गुरस्पा यह जलपरपात कहां पर है यह आपका सरावती नदीपर और यह पढ़ता है करनाटक में सेकेंड है आपका सिफ समुंदरम यह है आपका कावेरी नदीपर और कहां पर आईए यह है आपका करनाटक में अगला जो पॉइंट है खनीज और यह कौन से राज्य में मिलते हैं सबसे ज्यादा तो उनकी लिष्ट कोईला जारखंड में सोवना लोह अयस्क यह है करनाटक में चांदी और जस्ता यह है और उसके बाद में हैं आपको यूरेनियम एंड निकिल, जहरखंड में, अबरक और चूना बत्तर ये प्राप्त होता है आंद्र परदेश में सबसे ज्यादा. अब हम बात करते हैं देश और राष्ट्रिय फूल, तो फ्रांस का राष्ट्रिय फूल क्या है लेली, कैनेडा का सफेद लेली, और भारत का कमल, और यूके का है आपका गुलाब, बढ़ते हैं पेज नमबर 49. देखे अगला जो पॉइंट है इंपोर्टेंट, वो ये की मराठो का जो सासनकाल था, उसमें एक सब्द था चौथ, जो चौथ जो सब्द है, ये क्या था, ये था एक परकार का कर, भारत की जनसंख्या ब्रदी के योगदान देने वाला प्रमुक कारक है आपका उच्च जनमदर और भांगला बांध पंजाब के सतलुज नदी पर बनाया गया है, याद रखना कि भांगला बांध कौन सी नदी पर बनाया गया है, एक्जाम में आप से ये पूचता है, तो ये है आपका सतलुज नदी पर, विस विसांती इस्तुप राजगीर में है, और भारत में आने वाला पहला आरिये कैस्पियन सागर के आसपास के छेतर में थे भारत में आने से पहले जो आरिये थे वो कहां पे थे कैस्पियन सागर के सासन मल आसपास के छेतर में निवास करते थे फिर ये भारत आये तो भारत के कौन सी जगह पे इन्होंने सबसे पहले निवास क हुई थी भारत सेवक समाज के सतापना गोपाल के श्ण गोकले ने करी थी भारत का विभादन माउंट बेटन प्लां द्वारा हुआ था गंगा सागर प्रोजेक्ट उत्राखनडाज्ये में है रतुंदी विटामिन ए की कमी से होता है विटामिन बे की कमी से बेरी-बेरी वि प्रेपानगर नियुस्पिरिंट बनाने की फैक्टरी के लिए परसिध है और विस्वेपार संगडन का जो प्राहर नाम था ओल्ड नाम जो है इसका वो है आपका गेट इसको बोलते हैं गेट और बोलोग पुलुसकार क्रिसी विज्ञान के छेत्र में दिया जाता है पेरिस जो है वो सीन नदी के किनारे बसा हुआ है वरस्पति घीं के उत्पादन में हाइडोजन का परियोग किया जाता है सूर मंदर की खोज कॉपर निक्स ने की थी लोटस किया है लोटस एक परकार का कंप्यूटर का सॉफ्टेर है तारो के परिवार में सूर्य को लाजदान आप कहा जाता है अमेजन नदी ब्राजेल दच्छिन अमरीका में बहती है क्रिकेट की गैंद के परिधी 20.3 से लेकर के 22.9 सेंटी मिटर होती है और विस विकास सबसे बड़ा जहरीला साब कौन सा है उसका नाम क्या उसका नाम है आपका रसल्स वाइपर बिर्जय गालिव फार्सी तथा उर्दू के माहन कभी थे परियावन दिवस पांच जून को मनाया जाता है कुच्चिपुडी आंधर परदेश का परमुक निटते है वर्षा आंगोलन का संब्ध है मात्मा गांधी से वरधा अक्ष्लिय वरधा अंधोलन है इसका संब्ध किससे है मात्मा गांधी से से भी, फुल फॉर्म, ये, HIV का संबंध, AIDS से है, Operation Flood, दूर से संबंधित है, भारत का मानक समय, इलाबाद सहर से गुजरता है, इलाबाद में एक जगह है, उसका नाम है नैनी, तो वहां से गुजरता है, भारत का मानक समय, इसे बोते है, IST, Indian Standard Time, कुच्ची पुड़ी, जैतिया, जिंजाती का संबंध मेगाले से है, गौरा, खासी जैनतिया, गारो, खासी जैनतिया, जो आपने पढ़ा होगा नाम, तो ये सभी जो जिंजातिया, वो संबंध रखती है मेगाले से, साथ, ताल, जील, कहां पर है, उत्राखंड में, आगे बढ़ते हैं, परमु इस सैयुक राजी अमरीका का है आपका गंजा एगल आगे हम बात करते हैं कुछ दरसन और उनके संस्थापक तो मिमान सा दरसन के संस्थापक कौन है तो ये हैं महारसी जैमिनी योग दरसन महारसी पतंजली पटांजली किसוצे संबंदित है बाबारामदेव से बाबारामदेव क्या करवाते है योग तो इस तरह से आप इसको relate कर सकते हैं याद करने के purpose से आगे बात करते हैं विदान तरशन किस इंस्थापर कौन है तो ये हैं आपके महरसी रायन आप हम बात करते हैं आयोग, और वो आयोग किस बात से संबन्द से इस वली पॉइंट, पे हम अध्यान देते हैं, हंटर आयोग का संबन्द है, वो है आपका जलिया बाला बाग हत्याकाण से, राजा चले यह सम्हitism का संबंद है कर सुधार से धकर आयोग इंद्रगांधी हथे कशें संबंदे थे वगर वगर बलव Nut रहे महता बहुत इंप sentence है कई बार पूछा गया है पंचैथी राजिब्स तह त सरकालियय समेतिका संबंद है केंदे और राजिय की причam संबंद है उस पर ध्यां देना उस पर विकास करना और केंड्र और राजी के बीच में जो भी मद्भेश्ध होते हैं उसको समाप करना इस समिथी का कारिया है किसका सरकारिया आगे हम बात करते हैं देखिए वेपारिक पवन पच्षवा पवन और दृविया पवन उसकी इस स को आप खुद पढ़िए एक बर थोड़ा ध्यान से बढ़ना इसकिप मत करना मैं भी पढ़के बता सकता हूं आपको लिकिन फिर भी आप थोड़ा खुद पढ़ेंगे इस पर फ्रोकस करेंगे तो आपको याद रहेगा मैं थोड़ी देर अभी सांत रहता हूं 30 सेकिंड के लगराबब मैं ड्रहला किसम में हिसा पर को यूग दिया होगा। एक बार पढ़ लिया होगा अगर आपका रिज़न अच्छा है तो इसी भाने आपका एक बार और विज़न हो गया बढ़ते हैं पेज नमर 50 के और अगें पेज की क्वालिटी थोड़ी सी डाउन है मतलब प्रिंटिंग की क्वालिटी डाउन है वीडियो आप इंजेगा भी निकलती है और वायू मंडल की सबसे निचली परत कौन सी होती है शोब मंडल सेउक्त राज्टे सुरक्सा परिसद में 5-27 सदस्य होते हैं जूल उड़्या की काई होती है और टीबिया नमक हड़ी टांग में पाए जाती है साथ परवतों का नगर किसको कहा जाता है ये कहा तो इसका ब्रट कैसा होता है ठंडा स्वेज नहर का राश्ट्रिय करन जो हुआ था वह हुआ था नाइंटी 56 में और पिर्थवी का साथ बट्री सॉरी 71 परसेंट जो भाग है ये क्या है जल से घिरा हुआ है बंगला देश की मुद्रा टका कहलाती है वेस्व सुन्दरी ब में 978 परसेंट की मातला में होती है राश्टे गीत गाने में 65 सेकंड लगते हैं पर्थम खाड़ी युद्ध उनिस सो से लेकर के 91 में हुआ था उनिस सो नभ्यस में तू 91 में हुआ था पर्थम खाड़ी युद्ध बहुत इंपॉटेंट है आपको वार पानीपत का फर्स अधा नदी जो है वो है आपकी ब्रंस दोड़ी से होकर भैती है भारत सेवक समाज के स्थापना गोपाल किष्ण गोकले ने करी थी इसके लिए डार्कनेस मैंने इंक्रेस करी थी कि यह जो पॉप्सर है ना यही काफी लाइट आ रहा है यहां पर मेन रीजन यही था कि मुझको इसकी ब्राइटनेस थोड़ी सी कम करनी पड़ी जिससे आपको ब्लैकनेस दिखाए दिरी होगी प्लीज थोड़ा मैनेज करिए टिहरी बांध भगीरेदी नदी पर उत्राखन में है मनु कानुन के ग्याता है विद्यूत मीटर को एमीटर से मापा चाता है भारत में जो हीडे की खान है वो कहाँ पर है मध्य परदेश में भारत की दोहरा से तक लगाने वाली परता महिला क्रिकेट के लाड़ी है आपका मिथाली राज इंडिया विंस फेडम के लेका कहें अबुल कलाम अजाद राष्ट्र पती परधा मंत्री की सल जेपाल इसाइड होता है इस्टेट का जो होता है कोशन आर के बाद मतलब परसन काल के बाद बारे बजे के बाद का काल क्या क्या कहलाता है यह कहलाता है पर सुनने काल लक्ष दिप के राजाने क्या है कावारती इल्टी तमिस का संब्द गुलाम वंसे है पानी पत का तीस पूतिकरासी ऐसाई मातरक बल और भाहर का ऐसाई मातरक क्या है एक्जामने कुश्चन से यह पूछता है डिरेक्ट नहां से और यह है आपका न्यूटर्ण विद्युद्धर्जा इलक्टरन वोल्ट दूरी परकास वर्ड्स जोती तिर्विता मोस्ट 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 इंपोर होते हैं तो यह क्या होता है मैं आपको पताना चाहूंगा कि जब भी आप लाइट वगरा यूस करते हैं जो घरों में लगती है तो जितना ल्यूमन ज्यादा होगा उसकी ब्राइटनेस उतनी अधिक होगी यह याद रखना तो आप कभी देखते हो ना किसी भी बॉक्स के पीछे चाहे आप ऐले डी बल्ब ले रहे हों या फिर एलेडी लाइट ले रहे हो तो यूस्य सब के बीच में पीछे कि लिओमिन बॉक्स लिखा होता है लिओमिन कितना है जत्ना ज्यादा ब्राइटनेस उतनी ज्यादा है तो इस पर आप गहर करना और काफी सारे 2nd 5th 7, बस यह important है, और इसके अवधी क्या थी, और इसमें किस छेत्र को प्रात्मिक्ता दी गई थी उसके विकास के लिए, यह हमको फोकस करना है, राइट, 2nd, जो योजना थी, वो चली थी, 1956 to 1961, जिसका में जो प्रात्मिक्ता दी गई थी, इसका था तीर उद्धोगी करन, पांचवी, 74 से 79 के बीच में, इसका जो में मोटो था, वो था आपका गरीबी को हटाना, अब हम बात करते हैं, परमुक धर्म, पूजा इस्थल और पुस्तक के बारे में, पार्सी, पार्सी जो धर्म है, इसका पूजा इस्थल क्या है, अगनी मंदिर, और इसके धार्मी पुस्तक कौन से है, वो है आपकी जेंद अविस्ता, इसलाम, पूजा इस्थल, मस्जित होता है इनका, धर्मिक पुस्तक है इनकी कुरान, इसाई, पूजा इस्थल को जो होता है, उसको बोलते हैं चर्च, और इनकी जो धर्मिक पुस्तक है, वो है आपकी बाइबल, हिंदू, कहां पर जाते हैं, मंदिर में पूजा करने के ल और अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक करेगा और आपके जो भी फैंट कमपेटिशन के त्यारी कर रहे हैं उन तक इस वीडियो को प्लीज फेस्बुक के मादियम से वाट्सप के मादियम से जो भी आप नेट्वगिंग साइट यूज करते हैं उसके मा प्रिजन करूंगा तो प्लीज थोड़ा सा मैनेज कर लेना डाटा भी कोई दिक्कत हो तो रिचार्ड आप करवा लेना अपना और ये बुक अक्चुली बहुत इंपारेंट बुक है आप यह मैं समझना कि रेलवे के स्टुडेंट के लिए ये वीडियो पसके वह इंपार लगते हैं कि इंपार्टेंट है या फिर आपके टीचर ने आपको रिकमेंड करी है वो बुक पढ़ने के लिए तो आप इनी सभी बुक के यहाँ पर कंपेड़ी वीडियो देख सकते हैं किलिक करना पड़ेगा आपको प्लेलिस्ट में या फिर आप बुक को चाहें तो प तक सब चीज कवर हमने करवा दिया है लिंक कुछ इस तरह से मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन पर इस लिंक पर किलिक करना तुरंत आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा अराम से आप इस सभी प्लेलिस्ट को वीडियो को मतलब देख सकते हैं हिट दा लाइक बटन प्लीज लाइक बटन अभी प्रैस कर दीजे और इस वीडियो को जितना मैक्सिमूम शेयर कर सकते हैं करिए जो भी फ्रेंड कंपेटिशन के त्यारी कर रहे हैं उस तक थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो बाई बाई टेक केर एंड अल दा बेस्ट हैं